bitcoin के प्राइस में हमें एक अच्छा बाउंस बैक देखने को मिल रहा है फेड की मीटिंग के बाद से। अभी bitcoin का प्राइस चल रहा है दोस्तों तेईस हज़ार डॉलर के अराउंड। इसके साथ ही crypto मार्केट कैप भी वन ट्रिलियन डॉलर के ऊपर पहुंच गई है। bitcoin के साथ ही ओल्ट कॉइन में भी अच्छी रैली देखने को मिल रही है। कई ओल्ट कॉइन ट्वेंटी परसेंट से भी ज़्यादा अप है। नेक्स्ट मूव bitcoin में क्या बन सकता है इसके बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे। साथ में बात करेंगे crypto से रिलेटेड कुछ लेटेस्ट न्यूज़ की। Welcome to our channel Crypto Minders. अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। BTC लास्ट वन मंथ से एक ही चैनल में ट्रेड कर रहा है दोस्तों, जिसे आप स्क्रीन पर देख सकते हो। इस चैनल की अपर लाइन रेजिस्टेंस है और डाउन साइड लाइन सपोर्ट है। bitcoin ने पहले भी इस चैनल को ब्रेक करने की कोशिश की है, बट bitcoin का प्राइस इसे ब्रेक नहीं कर पाया है। बट सबसे अच्छी बात यह है कि bitcoin के प्राइस में अब गिरावट रुक चुकी है और देखने में ऐसा लग रहा है कि bitcoin ने अपना बॉटम बना लिया है, बट हम इसे कंफर्म नहीं कर सकते हैं क्योंकि bitcoin पहले भी इस तरह का पैटर्न बना चुका है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं मई जून में भी इस तरह का पैटर्न bitcoin के प्राइस चार्ट पर बना था और इससे पहले भी सेम पैटर्न आप देख सकते हो बनता हुआ। इस बार देखना ये होगा कि bitcoin इसकी अपर साइड को ब्रेक करेगा या फिर से डाउन साइड लाइन को ब्रेक करेगा। अगर bitcoin डाउन साइड लाइन को ब्रेक करता है तो हम bitcoin के प्राइस को फिर से सत्रह हज़ार डॉलर को टच करता हुआ देख सकते हैं। जब तक bitcoin इस चैनल को एक साइड ब्रेक नहीं करता है तब तक आप इस चैनल को ट्रेड कर सकते हो। अब बात करते हैं इथीरियम crypto की। इथीरियम ब्लॉकचेन से रिलेटेड जितने भी ओल्ड कॉइन हैं लाइक इथीरियम, ईटीसी, मैटिक, सभी में स्ट्रॉन्ग मोमेंटम आपको देखने को मिल रहा होगा, जिसके पीछे का रीज़न है इथीरियम मर्ज, जिसको लेकर कई सारे अपडेट आ रहे हैं। और जब तक इथीरियम मर्ज का प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो जाता, इथीरियम से रिलेटेड टोकन्स में हमें अच्छी रैली देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं दोस्तों फेड मीटिंग की। कल फेड की मीटिंग कंप्लीट हो चुकी है और रिजल्ट हमारे सामने है। फेड ने point seven five point rate hike किया है, जो कि एक पॉजिटिव न्यूज़ है फाइनेंशियल मार्केट के लिए। इस अनाउंसमेंट से पहले मार्केट में थोड़ा पैनिक था क्योंकि न्यूज़ चल रही थी कि फेड की मीटिंग में एक परसेंट तक का रेट हाइक किया जा सकता है। अगर ऐसा होता तो जो कैंडल हम bitcoin में अपसाइड की देख रहे हैं वही कैंडल हमें डाउनसाइड देखने को मिल सकती थी। अब बात करते हैं दोस्तों crypto से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज़ की। फर्स्ट न्यूज़ है South Korean authority issue a notice upon arrival to Do Kwon. Do Kwon दोस्तों टेराफॉर्म लैब्स के को फाउंडर है। टेरा crypto के क्रैश होने के बाद से साउथ कोरिया में उनके खिलाफ कई सारे केस फाइल हुए हैं, जिसको लेकर ये रिपोर्ट निकल कर आई है। साउथ कोरिया अथॉरिटीज ने नोटिस इशू कर दिया है do von को प्रेजेंट होने का और जो भी एक्यूजेशन उन पर लगे हुए हैं उनको फेस करने का, क्योंकि उनकी वजह से कई सारे लोगों का पैसा डूब गया है crypto मार्केट में। नेक्स्ट न्यूज दोस्तों, Meta metaverse division losses 2.8 billion in quarter two. कुछ टाइम पहले फेसबुक ने खुद को रीब्रांड कर लिया था एज अ मेटा, जिसके पीछे का रीजन था मेटावर्स। मेटा का जो मेटावर्स डिवीजन है दोस्तों, उसके क्वार्टर टू के रिजल्ट में आया है कि मेटा को उस डिवीजन से 2.8 बिलियन डॉलर का लॉस हुआ है। नेक्स्ट एंड लास्ट न्यूज भी दोस्तों मेटा से ही रिलेटेड है।
FTC file lawsuit against Meta over attempt monopolization of metaverse. जैसा कि मैंने आपको बताया, फेसबुक ने अपना नेम चेंज करके मेटा कर लिया था, जिसके पीछे की वजह थी मेटावर्स। अब एफटीसी ने उन पर केस किया है कि मेटावर्स से रिलेटेड जितनी भी कंपनीज है उसे मेटा बाय कर रही है, जिससे मार्केट में कंपटीशन खत्म हो जाएगा और मेटा एक तरह की मोनोपोली बनाना चाहती है मेटावर्स इंडस्ट्री में, जो कस्टमर के लिए बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। और इसे लेकर एफटीसी ने मेटा के खिलाफ केस किया है। ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए एंड लास्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, जय हिंद।